इस वर्ड नू समझना है? तक कॉपी पैन लेके त्यार रहो तो सी हुन अपने आपते कुछ रिसर्च जो करनी है साश्रीकाल एब्रिबरन आज मैं रिवियो करूंगी हेक्टर एंड फ्रांसेस्क दी बुक इक्या गईनू आम तोरते पूरी दुनिया दे लोग जड़ी है गया हो लंबिया उम्रा नहीं जिन्दे पर जपान दे एक पिंड ओकी नावा दे लोग जिनना ने साइन्टिस्ट नूवी हैरच पाके रख्या हो यासी क्योंकि उत्थे दे लोग कांदी उमर सौ तकता राम नाल होंदी है ते सैंचरी मारन वाले सारे बुजुर्ग बहुत हैल्दी ते हैपी होंदी है ओ अपना काम वियाप कर दे है ते उना दे चैरे ते ना एक अलग जया नूर रेंद रिसर्च करन दे पता लगता है कि उत्थे दे लोग अपनी जड़ी लाइफ है ओ इक्या गई दे ही साबनाल जया होंदी है होने इस वर्ड दा मतलब की है Reason for being जया होंदे रेंदा कारण जिंदगी दा मकसद जपानी मान दे हा कि हर बंदे दे तरती दे होंदा कुछ ना कुछ कारण है ते बहुत दे लोग कानू ए पूरी जिंदगी नहीं समजान दा ते कुछ नू बहुत जल्दी मिल जान दा एक्या गई लबबन दिया कुछ निंजा टेक्नीक्स नहीं जिस विच बेसिकली चार सरकल्स होंदे है जड़की आपस दे विच मिले होई होंदे है कुछ इस तरीक के नाल फर्स सरकल दे विच एदधान दे कम जिन आनू करना ता अनू बहुत पसंद है जो ता अनू खोशी दिन दे तुसी अपना समापोल जान दे हो करना गाडनिंग करना डांसिंग करना सेकंड सरकल दे विच ओ काम बंदे ने जिना कमा दी दुनिया नू आज दी डेट दे विच लोड है एक्चली पिछले समय दे विच हर एक बंदे दा काम समाज नू चलान ली ज़रूरी सी विँ उनना ही इंपोettंक हुणदा सी जिनना की कोई शिकारी मिस्टरी याए लोहार विँ उनना ही इंपोटंक हुणदा सी जिनना की कोई सिपाही उस टेम बंदे ए चीज महसूस कर सकदे सी कि जड़े उहो काम कर रेया वो कितना समाजनों अफेक्ट कर दिया बट अजकल एदधा नहीं है अजकल जातार लोग गया वो ओफिसेस दे वीच काम कर दिया कुछ एदधान या जॉब्स हों दिया ने जिदे वीच तोसी बहुत जादा एफ़र्ट्स कर दियो बट फिर भी तानों कुछ पास्टिव रिजल्ट ने मिलदा एचीजां तानों नेगटिव कर दिया ने सम टाइम ताड़ी जड़े एफ़र्ट्स ने वो काउंट होई नी होंदे कदी-कदी बंदा सोचता है कि सची मेरे कम दी दुनिया दे वीच कोई कदर है या एधी लोड है सो कोई एद्धान दा कम लबना जीदे करके एक्ट्वल ज विजिबल चेंज होए दुनिया दे वीच तीसरी कैटेगरी आंदी है दे कमफर्ट लाइफ जीन ली पैसा मैटर कर दे देखो कुछ लोग का उन वी हजार बहुत ज़्यादा लग देने दे कई लोका ली एन एक पैसे दा रेंटियां सौधिया विची निकल जाते नेक्स करगरी आंदी है कोई एदन दे कम जिस विच तुसी एक्सपर्ट हूँ मतलब तुसी किस कम नूँ वधियत रिक्यनल कर सकते हूँ जरूरी नहीं है कि ये तोड़ टैलेंट ही होवे वैसे टैलेंट वी हो सकता है मतलब कुछ वी जिसनू जोगो तुसी थोड़ा टाइम दिन दे हो तुसी उस कम विच स्केल्ड हो जान दे हो मतलब एक प्राब्लम सॉल्वर हो तुसी किसे वी कम दे विच पामी होता नूँ पसान दे है या नही है एद्धान दा केड़ा कम है हुँ देखो फर्स दे सेकंड सर्कल इंटरसेक्ट हो रहे है फर्स दे सेकंड सर्कल दे जो कॉमन वाले कामा ओ ताडे लाइफ दे मिशन होनगे फर एक्जामपल ब्लॉगर्स या एक्टिविस्ट्स ए एद्धान दी लोग होनदे है जो दुनिया नूँ बदलना चांदे है पर उरननू एही नहीं पता कि लोका नाल गालबात किद्धा करने या लोका नू लीड किद्धा करने उनना कुल कॉंफिडेंस नहीं हुनदा समटाइम सो अगर तुसी एद्धान दे क्याटेगरी दे विच हो तो अनू अपने आपते कम करने तो अनू ये चीज सिखनी पहेगी कि लोका नाल गालबात कीमे करी दिया बाइद वे इस टॉपिक दे में एक वीडियो अल्रड़ी बनाई होई है उपर ता अनू एक लिंक मिल चाएगा जिसते तुसी क्लिक करके वीडियो देख सकते हूँ सेकंड ते थर्ड सरकल नो अगर आपा मिलाई है ता एदे विच जो कॉमन का मान देया ओहो दर्सान देया वोकेशन नो फर एक्जामपल टीचर्स टीचिंग एक बहुत ही वदिया काम है पर टीचिंग दावी एही फ्लो है कि हर साल बार-बार सेम चीज अपा हर क्लास नो पढ़ानी होंती है जेड़ी की खुद टीचर दी जड़ी इंप्रूवमेंट है उन्हों रोक दन दी है जे तुसी इस कैटेग्री दे विच फॉल कर दे हो तुसी बोर फील कर रहे हो तुसी अपने आप दे एहे चीज ते कम करना है कि तुसी अपने आपनू चैलेंज करना है विद नू थिंग्स तुसी अपने कम नू इंट्रस्टिंग बनाओ कोई एद्धान दी चीज जड़ी तानू चैलेंज करे तानू इंप्रूव करे ते दुनियानों एक नवे मोड वाल लिखे जावे जिदे नाल की तड़ी भी इंप्रोव्मेंट हुए नेक्स्ट केटेग्री सीगी 34 जो की मिलके बढ़ांदे है प्रफेशन मतलब कोई एदान दा कम जिड़ा की तानू बैसे भी कम आके दावे ते जड़ा कम तानू करना भी आंदे है एदे विच मोस्टली फॉल कर दिया ने नाइन टू फाइफ अलिया जॉब्स जड़ा बंदा एदान यह जॉब्स कर दाया है वह स्टक फिल कर दाया है उन्हों लगदा है कि वह रैट रेस दाई अगर तुसी इस कैटेगरी दे विच भी फॉल कर दियो तानू यह देखना पेगा कि ताड़ा काम कीमें इंपक्ट करेंगा दुनिया नू तुसी की कर सकते हो अपने कम दे विच कुछ नवी चीज़ कर सकते हो राइट उन फर्स्ट ते फोर्थ सर्कल दे जो कॉमन वाले काम हा ओ तो आड़े पैशन ने मतलब एड़न दे काम जो तानू करने भी पसांद ने ते तुसी उन्हादे विच चंगे भी हो फर एक्जम्पल, सिंगिंग जादा तर लोग जो इस केटगरी दे विच फॉल कर दे है उन्हादी मेन प्राब्लम हुंदी है कि इस फिल्ड दे विच जाना ता चांदे है पर पैसे किद्धा कमाने इस चीज़ दी उन्हान नू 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 नहीं कोई जल्दी उन्हादी पैसे नू नू नोटेस करदा तो तानू मार्केटिंग ते फोकस करण दी जादा लोड़े उन्हादी चार दी चारे जड़ी इंटरसेक्शन ने इं मिलके तानू दसेंगे कि ताड़ी लाइफ दी एके गाई की है अगर स्टेल तुसी ए चीज़ा नोटेस नही कर पा रहे हो ते हली वी तानू इसी स्ट प्राब्लम हो रही है कि मैं की मैं अपनी लाइफ दी इके गाई लबाँ तो देर इस वन एक्ससाइज जेड़े की तानू बहात हैल्प करेगी ताड़ी जिंदगी दा मकसद लब पन ले फर्स्ट लिए ना सारे आंद वीचों पैशन लबना इसी है तो उस्ते गल कर दें एक चीज़ अपने दिमाग्ट रखो कि खुद इके गाई जानन लई तो अनू खुद नू पच्छानना पहेगा नकाम लोग खुद बारे कुछ नी जान दे पर दुज्जें दी लाइफ फर्दर चार हिस्सियां दे बिच डिवाइड कर लो फर्स्ट वाले खानने वीच लिखना है मैं है कमा दे वीच एक्सपर्ट है ते मेन्नू है कम करने पसांद वी ने तेहूं तुसी ओ काम लिखो जड़े तुसी वदिया तरिके ना कार भी लन देओ ते तानू मजा भी आ जो तानू पसांद नी पर वदिया तरीके नल कार नी पांदे पर तुसी करन दे वीच इंट्रस्ट रेड़ों ते तीसरे खाने दे वीच लिखो एकाम मननू करने पसांद नहीं पर मननू करने चंगी तरह ओंदेने एद्धन दे वी काम हो सक्दे हैं हां बिल्कुल फर एक्जेपल कही आनू कुकिंग करना पसांद नी है बट उननू करनी पैंदी है ओफेस जाना कही लोकर नू पसांद नी है ओफेस दे वीच इड़ा काम कर दे है उननू पसांद नी है बट विधधा टाइम उए दे वीच एक्सपर्ट हो गया जो तो हानू with time करने आगे ने बढ़ता अनू करन देविच कोई इंट्रस्ट ने है लास्ट खानने देविच तूसी लिखना है एक काम नाही मैननू पसांद ने ते नाही मैननू करने आउंदेने तो इस तो बात देखो एना चारां केड़ा काम है जीनू कर दे हो तो आडे दे दिन दा most of the time निकल जन्दा है जादा तर लोग जिना कोल अपना पैशन नहीं है वो नीचे वाले दो खान्या वाले जड़े कम है वो करन देविच अपना टाइम कर देँदे उपर वाले दो खान्या थे तड़ा पूरा फोकस होना चाहिदा बिना जौब नू छड़े फ्री टाइम देविच इस चीज ते कम करो कि इस कम तो कि में पैसे कमाये जा सकते ने ते बाकी सेम कम करके कि में इस तो पैसे कमा रहे ने रिसर्च करो एदान दे लोग कर फॉलो करो ते उनना तो कुछ सिखो एसे वताड़ा पैशन फाइंड आट करन ले सी है सेम एक्सेसाइज तुसी मिशन, प्रिफेशन या वकेशन लबढ़े भी कर सकते हूँ इस बुग दे विच हेल्थ ते प्रसनालेटी वाल बहुत ही जाधा त्यान देता गया चलो टेस्ट कर दे हैं काड़ी की प्रसनालेटी है टेस्ट दा नाम है डेस्क टेस्ट फर्स्ट तुसी एक अब्सर्फ करो कि तुसी एक आउटगोईंग परसन हो या रिजर्फ परसन हो आउटगोईंग जड़े हुं दे है खुलके दुज्जेनल गलबात कर दे या बाहर आना जाना पसंद कर दे या दोस्त जादा बनाओंदिया। फ्रेंड सर्कल देविच हुन्दिया ना एक एददददे बंदे जड़े की हमेशा किते बार जानना प्लान बनान वाली हुन्दिया। एदददे बंदिया। दुझे पासे रिजर्व जड़े हुन्दिया। एदददे लोका जो करे बैटके कम करना पसांद कर देया। कुछ खासी लोकां देविचे विचरना पसांद कर देया। उन्हादी नाली इंट्रक्षन रख देया। फर एक्जाम्पल गुरुप देविच ओ बंदे जड़े की हमेशा प्लान नूं कैंसल कर देया। एदददे बंदे कार दे विच रखे प्रड़क्टिव होना पसांद कर देया। तो सेकिंड अब्जर्वेशन एजी कि तुसी पीपल ओर्येंटेड हो या टास्क ओर्येंटेड। पीपल ओर्येंटेड बंदा दुजियां बारे जाधा सोचतेया। उना दे केर जाधा कर देया। चलो, टीचर दी एग्जामपल लेने या। सो एद्धान दे। सेकिंड हैगा टास्क ओर्येंटेड एद्धान दे लोग जो काम नू लेके बहुत सीरियस हुन देया। काम दी आउटकम, रिजल्ट वाल हमेशा ते आन्दन देया। फर एग्जामपल अगर कोई टीचर तास्क ओर्येंटेड हुएगा, तो हूँ वारवार टेस्ट लेके दिखेगा, प्रैक्टिस दे एक्ससाइस कराएगा, रैपेटीशन कराएगा सलेबस दी, स्ट्रिक्टली चड्यूर नू फॉलो करेगा। सो देट की ओदा रिजल्ट वधिया आवे, ते जड़े बच्चे है, ओ पास हो जान, ते फर्दर फ्यूचर दीविचे जड़ी होंदी स्ट्रगल होन वाली है, ओदे ली हो त्यार रहे हैं। स्ट्रिक्टली चड़े बिना जंगा माड़ा सोचे, बिना आपने आपनों या किसे कम नों जजज केते, तुसी फर्स दे सेकेंड अब्जर्वेशन दी किस कैटेगरी दे वीच फॉल कर देओ, ओ लिखो, तुसी अपने आपती पस्नालेटी नू एथों ही जानोगे। सो तो आड़ी इस जवाब तो, चार टाइप दियांप पस्नालेटी ज निकल के आउंदिया ने, D, I, S, C, जे तुसी आउटगोईं ते टास्क औरियेंटेड हो, ता तुसी डी कैटेगरी दे वीचो, मतलब डॉमिनीटिंग, एदधान दे लोग जेड़ा वी कम हाथ सो पूरा करके ही दाम लंदे ने, एदधान दे लोग जड़े की लीडर्शिप नो पसंद कर दे या, Second Personality है, एदधान दे लोग जो आउटगोईंग ते पीपल ओरियेंटेड ने, वो आई टाइप दे वीचान दे ने, मतलब इंस्पाइरिंग, जो अपने कम या गल्ला ना लोग कानों मॉटिवेट कर दे ने, एदधान दे लोग गाल बात करन दे विच बहुत वधिया हुंदे ने, जो हमेशा लाइफ दी पॉजिटिवीटी वालते आंद दे ने, थर्द पिसनालिटी है एदधान दे लोग जोड़े की रिजर्व ने, ते पीपल ओरियेंटेड एदधान दे लोग S टाइप दे विच आंदे ने, मतलब सपोर्टिव, एद लोग हमबल हुंदे है, हमेशा सार्या नू नाल लेके चल दे ने, ते लोग बहुत सैंसिटिव, मतलब पावुक दे स्लो भी हुंदे ने, लास्ट टाइप दी पसनालिटी है एदधान दे चारा कॉलिटी इस ता देखो सब दे विच थोड़िया थोड़िया हुंदिया इने, बट एना चों जाधा परसेंटेज वाली क्वालिटी केडी है, हुन अपनी पसनालिटे टाइप दे ही साब नाल काम करना स्टार्ट करो, जिमें की C टाइप वाले लोग IT फील्ड या ब वो सिरफ कम दे नहीं है, ताड़ी ओवरॉल हैपिनेस ते है, सो फर्स चीज है फूड, एदे विच एक चेप्टर है ताड़ी डाइट नू लेके, इस बुख दे साबनाल चे तुसी एक लंबी ते हैपि लाइफ जीनी है, तक काट खाओ, टिड नू सिरफ 80 परसेंटी पर अपने देलदी गाल, शेर करो, ते कदे वी स्ट्रेस नहीं लेना, दफा करो गल्लानू, जो स्ट्रेस ते एंसाइटी देना, नेचर नाल कनेक्ट रो, गाडनिंग करो, या थोड़ी बाती खेती करो, फिजिकल गेम्स करो, सिंपली मैडिटेशन करो, बुख दे विच अपना सेम कम करना शुरू करदो, अवरोल बुख दे वीच एक आगया है कि ओ करो, जो तो आनू खुशी दिन दे, बिना किसे नू नुकसान पहुंचाए, इंक्लूडिंग नेचर, इही बुख easy to read है, ते simplicity ते focused है, बाकि improvement दी जिते तक गल रही, वो ता हमेशा खुद दे विच करदे ही रहना चाहिए, दूसरी गल, जो तक दिलों तुसी, खुद नू बहतर बनान दी, कोशिश नहीं करोगे, तद तक मेरे वरगी यूट्यूबर भी फेल ले, है के नहीं, बाकि चीज़ा नू देखान दा नजरिया, सब्दा अलग लग हो सक्दा, तो अड़ा जरीया किया, जरूर शेर करो, मिल दी हैंजी फेर अगली वरी, तद तक ली, morning, evening, or night, जित्ते ही दूसे हूँ, have a nice day!